Hello students, welcome to this video. आज के इस वीडियो में हम आगे स्टडी करने वाले हैं। पीछे के वीडियो में हमने Food Chain और फूड वेब के बारे में स्टडी किया था। आज हम इसी के अंदर जानेंगे कि भाई जो Food Chain है उसके अंदर हमने जाना था कि एनर्जी फ्लो होता है from lower trophic level to the higher trophic level. उसके अंदर अब हम जानेंगे और कि भाई जो एनर्जी लॉस हो रहा है जब एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल के अंदर एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है, तो उस दौरान हमने जाना था कि 90% एनर्जी लॉस हो जाती है, सिर्फ 10% ही पास होती है। तो आगे देखिए, from the energy flow diagram figure 15.4। तो देखिए ये एक एनर्जी फ्लो डायग्राम 15.4। देखिए हमने देखा था कि सबसे पहले सनलाइट का यूज़ करके जो प्रोड्यूसर्स होते हैं यानी ऑटोट्रॉफ्स होते हैं वो फूड की प्रिपेयर करते हैं, यानी एनर्जी फूड से फिर एनर्जी मिलती है। अब क्या होता है यहाँ पर मेनली प्रोड्यूसर्स क्या होते हैं, तो हम कहेंगे मेनली प्लांट्स होते हैं। अब जो ये इसको हम बोल देते हैं प्रोड्यूसर, ये जो पहला आप हर्बीवोरस इसको कहते हैं प्राइमरी कंज्यूमर। और ऐसे ही अगर हम बात करें तो ये है आपका फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल, ये सेकंड ट्रॉपिक लेवल, ये थर्ड ट्रॉपिक लेवल, ये फोर्थ ट्रॉपिक लेवल, और ये है आपके प्रोड्यूसर, ये है आपके primary consumer, secondary consumer and tertiary consumer. तो जब याद रखिएगा आपने जाना भी है, प्राइमरी कंज्यूमर हमेशा हर्बीवोरस होते हैं। हर्बीवोरस कौन से हैं? जो प्लांट्स के ऊपर फीड करते हैं, जो प्लांट्स को फूड के रूप में यूज करते हैं। अब प्राइमरी कंज्यूमर के बाद सेकेंडरी कंज्यूमर आता है जिसके अंदर मेनली कार्निवोरस होते हैं, और लास्ट जो आपका ट्रॉपिक लेवल होता है उसको हम कहते हैं टॉप कार्निवोरस, वो मेनली टाइगर होते हैं या लॉयन होते हैं। तो ये हमने एनर्जी फ्लो डायग्राम देख चुके हैं, जिसके अंदर हमने जाना था कि भाई हर एक ट्रॉपिक लेवल से जब अगले ट्रॉपिक लेवल के ऊपर एनर्जी पास हो रही है तो उस दौरान सिर्फ 10% एनर्जी पास होती है, 90% एनर्जी जो है वो लॉस हो जाती है। ये लॉ ऑफ एनर्जी है, जब एनर्जी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है तो पूरी कन्वर्ट नहीं होती, एनर्जी लॉस होता है, ये आपने पढ़ा होगा। देखिए जब अगर हम स्टडी करें, first the flow of energy is unidirectional. तो पहला जो पॉइंट है वो क्या है कि जो एनर्जी का फ्लो जो है वो यूनिडायरेक्शनल होता है, एक ही डायरेक्शन में फ्लो होगी। कैसे? वो हमेशा आपके प्रोड्यूसर से लेकर के टॉप कार्निवोरस यानी सनलाइट से स्टार्ट होगी तो ऐसे की तरफ जाएगी, ऊपर की तरफ ही जाएगी Food Chain के अंदर। पहले ट्रॉपिक लेवल से तीसरे ट्रॉपिक लेवल यानी चौथे ट्रॉपिक लेवल तक ही हो जाती है, यानी जो सनलाइट की एनर्जी है वो यहाँ तक पहुँच रही है। ऐसा नहीं होगा कि टॉप कार्निवोरस से वो एनर्जी वापस सनलाइट के अंदर नहीं हो सकता। तो यहाँ पर क्या है, ये क्या है कि यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ एनर्जी होता है from the, from producers to the consumers. तो Food Chain के अंदर पहला जो पॉइंट आया वो क्या है, यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ एनर्जी।
अगला देखिए, the energy that is captured by the autotrophs does not revert back to the solar input. ये वही कह रहा है कि जो ऑटोट्रॉफ्स ने एनर्जी, जो सनलाइट की एनर्जी को यूज करके अपना फूड बनाया है वो वापस से सूरज के पास नहीं पहुँच सकती। And the energy which passes to the herbivores does not come back to the autotrophs. और जो एनर्जी जो हर्बीवोरस के पास पहुँच चुकी है वो वापस ऑटोट्रॉफ्स के पास नहीं आ सकती है। As it moves progressively through the various trophic levels, it is, there is no longer available to the previous. तो यही है कि भाई एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे के अंदर पास हो रही है तो ऐसा नहीं है कि दूसरे से पहले के अंदर वो वापस आ जाएगी। Secondly, the energy available at the each trophic level gets diminished progressively due to loss of energy at each level. तो ये दो पॉइंट आए हैं कि भाई पहला तो क्या है कि यूनिडायरेक्शनल होता है और जब एक ट्रॉपिक लेवल से दूसरे ट्रॉपिक लेवल के अंदर एनर्जी पास हो रही है तो वहाँ पर एनर्जी लॉस होती है। दो पॉइंट है अभी तक। आगे देखिए, Another interesting aspect of food chain is how unknowingly some harmful chemicals enter our bodies through the food chain. देखिए ये थोड़ा अभी यहाँ पर बायोमैग्निफिकेशन का कॉन्सेप्ट आ रहा है धीरे धीरे, तो इसको समझेंगे। ये क्या कह रहा है कि Food Chain के थ्रू ही क्या होता है, अननोइंगली हमें नहीं पता होता लेकिन फिर भी हमारी बॉडी के अंदर फूड के थ्रू ऐसे कुछ हार्मफुल केमिकल्स हमारी बॉडी के अंदर एंटर हो जाते हैं। You have read in class ninth how water gets polluted. तो हमने पिछली क्लास में पढ़ा होगा आपने वाटर पॉल्यूशन क्या, तो उसमें आपने वाटर पॉल्यूशन के अंदर क्या देखा था कि भाई जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनका वेस्ट पानी के अंदर आ जाता है और वो पानी ही हम यूज करते हैं और उसी पानी को हम इरिगेशन के अंदर यूज करते हैं, सिंचाई करते हैं। तो उस वो अब मिट्टी के अंदर चला गया, वो मिट्टी से, क्योंकि उस पानी के अंदर केमिकल है इंडस्ट्रियल वेस्ट का, तो वो मिट्टी के अंदर सोल्यूबलाइज हो गया। अब मिट्टी से वो जो पेड़ पौधे हैं उस पानी को लेते हैं जिसके अंदर मिनरल न्यूट्रिएंट मिक्स हो चुके हैं, और वो पेड़ पौधे उसको लेकर के वो जो केमिकल है पेड़ पौधों के अंदर चला गया, वो उसी से वो फ्रूट बनता है, सीड बनते हैं और उसी को हम खाते हैं तो वो हमारे अंदर आ गया है। तो ये क्या है, जो केमिकल कहाँ से इंडस्ट्रियल वेस्ट से शुरू हुआ था और ह्यूमन बींग्स के बॉडी के अंदर आ चुका है, इसको हम कहते हैं बायोमैग्निफिकेशन। कि भाई मान लीजिए मैं आपको एक डायग्राम से करवाऊंगा, आगे देखिएगा, अभी थोड़ा इसी को पढ़ते हैं। One of the reasons is the use of several pesticides and other chemicals to protect our crops from disease and pest. तो ये सबसे बड़ा रीज़न है कि वे जो पेस्टिसाइड और केमिकल्स जो फर्टिलाइज़र यूज करते हैं वो सबसे बड़ा रीज़न है कि हार्मफुल केमिकल्स हमारी बॉडी के अंदर अकुमुलेट हो जाते हैं। These chemicals are either washed down into the soil और इनटू the water bodies. तो ये क्या होते हैं, ये ये जो केमिकल हैं ये या तो वापस मिट्टी के अंदर चले जाते हैं या पानी के अंदर चले जाते हैं। अब देखिए मान लीजिए वो मिट्टी के अंदर चला गया है, from the soil they are absorb by the plants along with water and minerals. तो ये सोइल के अंदर मिट्टी के अंदर है तो मिट्टी के अंदर से वो जो प्लांट है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और वापस उस प्लांट के अंदर आ गया। एंड और अगर पानी के अंदर चला गया है तो पानी के अंदर जाने के बाद वो एक्वाटिक प्लांट्स के अंदर उसको ले लेगा।
This is one of the ways in which they enter the food chain as the chemicals are not degradable. तो ये जो केमिकल हैं वो डिग्रेडेबल नहीं है। These gets accumulated progressively at each trophic level. तो ये क्या होता है, हर एक ट्रॉपिक लेवल के ऊपर अकुमुलेट होते जाते हैं। As human beings occupy the top level in any food chain, the maximum concentration of these chemicals get accumulated in our bodies. तो हर एक जो Food Chain है उसके अंदर क्या होता है, मेनली टॉप लेवल के ऊपर ह्यूमन बींग्स होते हैं। मान लीजिए ये ह्यूमन बींग्स है, तीसरे ट्रॉपिक लेवल के ऊपर है, ये प्लांट है, पहला ट्रॉपिक लेवल है। अब प्लांट के अंदर कोई केमिकल पेस्टिसाइड है जो इसके अंदर है। अब प्लांट को खाया मान लीजिए किसी गोट ने, और गोट को मान लीजिए ह्यूमन खाएगा, तो क्या होगा, वो जो प्लांट का गोट ने बहुत ज़्यादा प्लांट खाया ना, तो बहुत ज़्यादा केमिकल इकट्ठा हो गया। अब वो सारा केमिकल गोट के अंदर है। अब अब गोट के को ह्यूमन बीइंग खाएगा, अब गोट को ह्यूमन बीइंग ऐसा तो है नहीं एक बार खा के रुक जाएगा, बार बार खाएगा, तो वो केमिकल ह्यूमन बींग्स के अंदर अकुमुलेट होता जाएगा और बहुत ज़्यादा मात्रा में हो जाएगा। तो यही कह रहा है कि हर एक जितना ज़्यादा ऊपर का ट्रॉपिक लेवल है वो उतना ही ज़्यादा उसके अंदर केमिकल अकुमुलेशन होता है। इसको हम कहते हैं this phenomenon is known as biological magnification. Magnification मतलब बढ़ना, बढ़ोतरी, मैग्नीफाई होना, कई गुना बढ़ना। This is the reason why our food grain such as wheat, rice, vegetable, fruit and even meat contain varying amounts of pesticide residues. तो क्या होता है, आजकल कहते हैं कि बीच फल सब्जियों में सब केमिकल मिल के आ रहे हैं, तो कहाँ से आ रहे हैं? तो जो केमिकल डाल रहे हैं उसको प्लांट वो मिट्टी में जा रहे हैं, मिट्टी के अंदर से पानी के साथ मिल करके वो प्लांट ले रहा है और उस प्लांट ने उसी केमिकल को लेकर के वो फ्रूट वगैरह बनाए हैं और उस फ्रूट के अंदर वो आ चुका है। फ्रूट अब मान लीजिए आप खाएंगे तो ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ एक ही फ्रूट खाएंगे पूरी लाइफ में, अब उसी फ्रूट को बार बार खाएंगे, उसी खेत के फ्रूट को जहाँ पर केमिकल है, तो वो सारे केमिकल आपकी बॉडी के अंदर अकुमुलेट हो जाएंगे, वो डिग्रेडेबल नहीं करते और वो अकुमुलेटेड ही रहते हैं और उसका हेल्थ के ऊपर बहुत गंदा प्रभाव पड़ता है। तो ये है आपका, इसको हम, इसको होल प्रोसेस को हम कहते हैं बायोलॉजिकल Magnification। इसको समझने के लिए आप एक डीडीटी का एग्जांपल ले सकते हैं कि भाई कैसे डीडीटी जो है वो अकुमुलेट हो जाती है। देखिए अगर हम डीडीटी की स्टडी करें तो मान लीजिए कोई वाटर बॉडी है, उसके आसपास हमने मान लीजिए कोई डीडीटी का स्प्रे किया है। ये मान लीजिए कोई तालाब है और यहाँ पर हमने कोई डीडीटी का स्प्रे किया है। अब वो डीडीटी क्या है, वाटर के अंदर मिक्स हो चुकी है। यहाँ पर जो प्लांट थे इन्होंने इसको इनटेक किया है। इन प्लांट्स को सबसे पहले प्लांट हो गए जिसको हम बोलते थे फाइटोप्लैंक्टन्स पानी के अंदर। तो मान लीजिए प्लांट ने अब उनको यूज करके उस वहाँ की सॉइल को यूज करके, वाटर को यूज करके फूड बनाए और उस प्लांट को खाएंगे स्मॉल फिश।
तो इस प्लांट के अंदर डीडीटी आ चुकी है। अभी इस प्लांट को खाएँगे तो स्मॉल फिश, तो स्मॉल फिश के अंदर भी डीडीटी आ गई। अब वो जो डीडीटी है वो स्मॉल फिश एक प्लांट तो नहीं खाएगी, काफ़ी प्लांट खाएगी, तो वो डीडीटी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है यहाँ तक स्मॉल फिश। अब स्मॉल फिश को खाएगी लार्ज फिश, तो लार्ज फिश एक स्मॉल फिश को तो नहीं खाएगी, काफ़ी फिश को खाएगी, तो उसके अंदर भी डीडीटी स्मॉल फिश से ज़्यादा अमाउंट में मल्टीप्लाई हो चुकी है। अब लार्ज फिश को मान लीजिए खाएगा ह्यूमन बींग्स, और ह्यूमन बींग खाएगा तो ऐसा तो है नहीं कि पूरी लाइफ में एक ही लार्ज फिश खाएगा, काफ़ी खाएगा, तो काफ़ी खाएगा तो पहले ही लार्ज फिश में कितनी ज़्यादा डीडीटी अकुमुलेट हो चुकी है और ये ज़्यादा मल्टीप्लाई हो चुकी है। धीरे धीरे वो जितनी ज़्यादा फिश को खाएगा उतनी ही ज़्यादा उसके अंदर डीडीटी अकुमुलेशन हो जाएगी। ये एक एग्जांपल है कि भाई कैसे कैसे हम लोअर ट्रॉपिक लेवल से और हायर ट्रॉपिक लेवल के ऊपर जाते हैं, तब जो नॉन बायोडिग्रेडेबल केमिकल्स है उसकी कंसंट्रेशन बढ़ती जाती है। तो इसी को हम कह देते हैं बायोलॉजिकल Magnification. काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करने वाले हैं why do our activities affect the environment, कि हमारी जो अलग अलग एक्टिविटीज़ हैं वो एनवायरनमेंट को कैसे अफेक्ट कर रही हैं।